Hello friends, welcome back to Priti corner. और आज देखिए इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मार्बल की मूर्तियों को कैसे साफ़ करें। और ये देखिए, ये मेरी दुर्गा माता की है मूर्ति। तो देखिए किस तरह से थोड़ी थोड़ी पीली भी पड़ गई है और साथ ही में आप देखेंगे जैसे भोग वगैरह लगाते हैं तो उस वजह से थोड़ा बहुत घी की वजह से चिकनी हो गया है फेस वगैरह भी, और रोली वगैरह के भी दाग पड़ गए हैं। तो आज हम इसी को क्लीन करेंगे। और सेम इसी तरीके से आप अपनी और संगमरमर की या पत्थर की मूर्तियाँ भी साफ़ कर सकते हैं। जैसे साईं बाबा वगैरह की मूर्ति साफ़ करनी हो तो आप इसी तरीके से साफ़ कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल pretty corner को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो देखिए, सबसे पहले हम एक पेस्ट बना लेंगे हमारी मूर्ति को साफ़ करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इनो लिया है, एक शशे इनो होगा ये, और मैं इसे एक बाउल में डाल लूँगी। तो इस तरीके से ये देखिए, मैं इसे एक बाउल में डाल दूँगी। आप अपनी मूर्ति के अकॉर्डिंग पेस्ट बनाइएगा, कम या ज़्यादा। अब ये मैंने यहाँ पे लिया है बेकिंग सोडा, जो हम घर पे इस्तेमाल करते हैं खाने वगैरह में, वही है ये। आप चाहें तो खाली बेकिंग सोडा या खाली इनो भी ले सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि दोनों को मिलाने के बाद रिज़ल्ट ज़्यादा अच्छा आता है, तो मैंने इसीलिए दोनों चीज़ ली हैं। आप चाहें तो कोई एक स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि जब मैंने अपना मंदिर साफ़ करने की वीडियो डाली थी उसमें कई लोगों ने मुझे पूछा था कि हम कोई एक भी यूज़ कर सकते हैं, तो क्या बताइए आप, तो आप कोई एक भी ले सकते हैं। अब ये देखिए, ये है डिश वॉश, मेरे पास है, लिक्विड डिटर्जेंट कहते हैं जिसे, और इसे मैंने थोड़ा सा पानी के साथ डाइल्यूट करके रखा हुआ है पहले से ही, तो वही मैं ले रही हूँ। आप कोई भी ले सकते हैं, प्रिल वगैरह किसी भी कंपनी का, या अगर आपके पास ये नहीं है तो आप शैम्पू भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी माइल्ड शैम्पू। तो ये देखिए, मैंने ये ले लिया है और अब अच्छा सा फ्रॉथ आ गया है इसमें। इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक पेस्ट सा बना लेंगे। और अब यहाँ पे मैं नीचे ये प्लेट सी रख लूँगी ताकि नीचे से गंदा ना हो, तो मैंने ये प्लेट रख ली है। और ये देखिए, मैंने अपनी मूर्ति रख ली है और अब ये थोड़ा-थोड़ा हम गाढ़ा-गाढ़ा सा ही अप्लाई कर देंगे हमारी पूरी मूर्ति के ऊपर। और संगमरमर का मंदिर कैसे साफ़ करते हैं उसकी भी मैंने वीडियो चैनल पर डाल रखी है, आप जाके चेक कर सकते हैं। लिंक आई बटन में भी आ रहा होगा और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी। और बहुत लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैं मूर्तियाँ वगैरह साफ़ करके भी वीडियो बनाऊँ, तो आज उन लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना के डाल रही हूँ। तो देखिए, इस तरीके से पूरे अच्छे से हम मूर्ति पे लगा लेंगे। और ये पुराना टूथब्रश लिया हुआ है मैंने, इसे मैं मंदिर के सामान, पूजा पाठ की चीज़ें साफ़ करने के लिए यूज़ करती हूँ। तो आप एक अलग सा ऐसे ही ब्रश बना के रख लीजिए जिससे आप भगवान की चीज़ें साफ़ करें। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से सारी तरफ लगा दिया है और इस टूथब्रश से हल्के हल्के हाथों से हम इस तरीके से रब कर देंगे।
ये देखिए इस तरीके से आप जो जैसे डिटेलिंग वगैरह होती है पत्थर में, उधर भी ऐसे रब कर दीजिए। और हमें इसे छोड़ना नहीं है, थोड़ी बहुत देर के लिए भी नहीं छोड़ना है, हम साथ साथ इसे रब करेंगे। और क्योंकि ये रोली के दाग नहीं निकल रहे थे तो ये देखिए ये ब्लीच होती है जो हमारे घर पे हम लोग फेस वगैरह पे करते हैं, उसी का ये जो है पाउडर बचा हुआ था ब्लीच का, तो ये मैं ले रही हूँ। और ये मैं थोड़ा सा ये जो ऊपर माथे पे रोली का जो है दाग नहीं निकल रहा है वो, और नीचे जो देखिएगा आप पट्टी में लगा हुआ है, मैं उधर थोड़ा थोड़ा सा ये ब्लीच लगा के रब करूँगी। पूरी मूर्ति पे हम ये ब्लीच नहीं लगाएंगे, ये सिर्फ मैं यहाँ पे लगा रही हूँ जो बहुत ज़्यादा हार्ड स्टेन हो गए हैं और बहुत क्विकली काम करना है, हमें इसे छोड़ना नहीं है। और ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से ये कर रहा है, वर्क कर रहा है ये। और इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से आप इस तरह से रब कर दीजिएगा। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक थी जो आ, मैंने यूज़ करी और बहुत वर्क भी करा इसने। तो आप भी इसे आजमा सकते हैं, लेकिन आपको इन सब चीज़ों को मूर्ति पे या पत्थर पे रख के छोड़ना नहीं है। ये देखिए इस तरीके से आप रब कर सकते हैं। और बहुत ही इजी तरीका होता है ये मूर्तियाँ साफ़ करने का। और आप चाहें तो ये देखिए इस तरह का जूना ले सकते हैं, इससे भी रगड़ सकते हैं, लेकिन आप इसे मन, जो मूर्ति है उसकी डिटेलिंग्स पे मत रगड़िएगा, वो घिस जाती हैं। आप सिर्फ ये देखिए नीचे या तो ये नीचे की साइड पे प्लेन साइड पे रगड़ सकते हैं या फिर बैक साइड में रगड़ सकते हैं मूर्ति के। और बाकी अगर आप मूर्ति के ऊपर रगड़ेंगे तो बिल्कुल बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ही आपको रगड़ना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर से नहीं रगड़ना है, क्योंकि जो नक्काशी सी होती है, जो मूर्ति में डिटेलिंग दी होती है, वो सारी ख़राब हो जाती है। और ये देखिए हमारा जो रोली है बहुत हद तक निकल चुकी है, ये देखिए बहुत हद तक हमारी रोली निकल चुकी है, क्योंकि कई बार रोली भी बहुत अलग अलग तरीके की होती है, कुछ कुछ इतनी डार्क होती हैं जो हम फेस पे या माथे पे भी लगाते हैं, माथे पे से भी वो दो तीन दिन में निकलती है, और कोई कोई बहुत लाइट होती है जब भी धुल जाती है। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से अपनी पूरी मूर्ति को रगड़ लिया है और अब मैंने इसे साफ़ पानी से धो लिया है। और अब किसी भी कॉटन के अच्छे से साफ़ कपड़े से आप इसे साफ़ कर लीजिए, ये देखिए सुखा लीजिए, ये देखिए और कितना फ़र्क है। ये देखिए मैं अभी आपको आफ्टर बिफोर की पिक्स भी दिखाऊंगी। तो ये देखिए क्योंकि ये पत्थर पानी में था काफ़ी देर से, हम इसे जैसे रगड़ रहे थे तो ये भी इस ना पीला पीला सा पड़ा हुआ दिख रहा है आपको, लेकिन जैसे जैसे ये सूखेगा देखिए आपको ये वाइट दिखने लगेगा, ये देखिए। और ये जो रोली का देखिए निशान था वो भी बहुत हद तक कम हो गया है। ये देखिए ये धीरे धीरे वाइट हो रहा है। ये देखिए जैसे जैसे इसमें से पानी सूखेगा बिल्कुल ये बिल्कुल वाइट हो जाएगी हमारी मूर्ति। तो ये देखिए बहुत ही इजी तरीके से आप साईं बाबा की, शिव जी की या जो भी आपके पास पत्थर की मूर्तियाँ हों आप साफ़ कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका था ये। तो वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल पे विज़िट कर सकते हैं। बहुत सारी मैंने और भी क्लीनिंग की वीडियोस डाल रखी हैं। तो देखिए हमारी जो है दुर्गा माता की मूर्ति कितनी अच्छे से साफ़ हुई है, कितनी चमक गई है, ये बिल्कुल सूख चुकी है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा मेरे चैनल Priti corner को। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।